नमस्कार दोस्तों, डेट है आज की 25 अगस्त 2022 और आपका बहुत बहुत स्वागत है डेली CRURENT AFFAIR सेशन में। गाइस, आज के जितने भी इंपॉर्टेंट CURRENT AFFAIRS बनेंगे उनको हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे कॉम्प्रिहेंसिवली विद डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन के साथ में, और स्टैटिक जीके का बहुत सारा कंटेंट आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। इसके अलावा आपसे कुछ क्वेश्चन भी पूछे जाएंगे और कल का रिवीजन भी करेंगे हम लोग, क्विक रिवीजन जिसको बोलते हैं। तो चलिए साथियों, जल्दी से हम आज की सुर्खियों को देख लेते हैं कि हमको क्या-क्या डिस्कस करना है। सबसे पहले आप लोग सेशन को शेयर करेंगे सभी के साथ में, सेशन को जल्दी से शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए जल्दी से, और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए साथियों, आज हम लोग जो है अपना जो सुर्खियों को देखते हैं। मेरा नाम है मंगेश कुमार। तो साथियों, सबसे पहले हम सुर्खियों में बात करते हैं 24 अगस्त को मनाया गया विश्व गुजराती भाषा दिवस। साथियों जल्दी से शेयर कर देंगे आप सभी लोग, ताकि और बाकी के जो सभी लोग हैं वो जुड़ जाएं और वो भी किसी भी प्रकार की इंफॉर्मेशन से, आ, वंचित ना रहें। तो जल्दी से आप लोग शेयर कर देंगे, ठीक है। विश्व गुजराती भाषा दिवस 24 अगस्त को मनाया जाता है प्रतिवर्ष। हाल ही में संपन्न हुआ अंतर्राष्ट्रीय खगोल विज्ञान और खगोल भौतिकी ओलंपियाड में भारत पदक तालिका में रहा तीसरे स्थान पर। उज्बेकिस्तान में हो रहा है शंघाई सहयोग संगठन यानी कि एससीओ के रक्षा मंत्रियों का सम्मेलन। वर्ष 2022 के पुलित्जर पुरस्कार के लिए चुना गया बांग्लादेश की Fahmida Azim, Anthony Dale Colonel, Josh Adams को। भारत ने गुजरात के गरबा नृत्य को यूनेस्को की सांस्कृतिक विरासत सूची में किया नहीं, शामिल नहीं किया, अभी इसको नॉमिनेट किया है साथियों। एशियाई अंडर 18 चैंपियनशिप में भारतीय पुरुष वॉलीबॉल टीम ने जीता कांस्य पदक। हरियाणा के फरीदाबाद में प्रधानमंत्री मोदी ने एशिया के सबसे बड़े प्राइवेट हॉस्पिटल का किया उद्घाटन। डीआरडीओ ने चांदीपुर से किया वीएलएसआरएसएम का सफल परीक्षण। राजस्थान में किया जाएगा राजीव गांधी ग्रामीण ओलंपिक खेलों का आयोजन। लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला मैक्सिको में करेंगे स्वामी विवेकानंद और स्वतंत्रता सेनानी पांडुरंग खानखोजे की प्रतिमाओं का अनावरण। तो गाइज ये थी आज की सुर्खियां। चलिए अब सेशन को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आपके लिए ये इन्फॉर्मेशन देखिए, हमारे जो स्मार्ट कोर्सेज जो चल रहे हैं, अभी चल नहीं रहे हैं, शुरू होने वाले हैं 5 सितंबर से। तो गाइज ये है missionsdm 2.0 और समर्पण बैच, बहुत ही इंपॉर्टेंट बैचेस हैं आप लोगों के लिए। अगर आप आर ओ ए आर ओ की तैयारी कर रहे हैं या फिर uppcs 2023 की तैयारी कर रहे हैं, उससे आगे की तैयारी कर रहे हैं, तो गाइज ये जो कोर्सेज हैं हमारे स्मार्ट कोर्स आप लोगों के लिए बहुत बहुत ज़्यादा फायदेमंद होने वाले हैं। यहाँ पर आप लोगों को missionsdm 2.0 के अंडर साथियों प्रीलिम्स की पेपर 1, पेपर 2 दोनों की तैयारी आप लोगों के लिए बहुत ही शानदार तरीके से कराई जाती है। और इसके अलावा ये जो बैच शुरू हो रहा है 5 सितंबर से शुरू हो रहा है, इस पर अभी साथियों 77% का डिस्काउंट चल रहा है। और अगर आपको डिस्काउंट लेना है तो आप लोगों को कोड यूज करना है guys E D four double zero. Clear. इसके अलावा और अधिक जानकारी के लिए आप हमारे कॉन्टैक्ट्स नंबर पर कॉल करके पूछ सकते हैं। missionsdm 2.0 में क्या क्या मिलेगा आप लोगों को, देखिए यहाँ पर स्मार्ट क्लासेज यानी कि ऑनलाइन क्लासेज, लाइव क्लासेज मिलेंगी, रिकॉर्डेड क्लासेज भी मिलेंगी यहाँ पर आपको, क्लास नोट्स, और इसके अलावा आपको डेली पीडीएफ भी मिलेगी और यहाँ पर डेली मेंस का आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस आपको कराई जाएगी। प्रीलिम्स में आप लोगों के लिए टेस्ट होंगे, ठीक है। इसके अलावा साथियों अगर मेंस की बात करें तो मेंस में जनरल हिंदी और एसे राइटिंग पर विशेष फोकस किया जाएगा। साथ ही G S one, G S two, G S three, G S four चारों पेपर्स की आप लोगों को बेहतरीन तैयारी कराई जाएगी यहाँ पर। साथियों एसे राइटिंग जो कि मेंस के क्रैक करने में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है ऐसे, यहाँ पर आप लोगों को लिए, आप लोगों के लिए एसे राइटिंग की प्रैक्टिस भी कराई जाएगी। <coughs> इसके अलावा गाइज इंटरव्यू की भी यहाँ पर प्रिपरेशन आपको कराई जाएगी। ये जो बैच है साथियों बाईलिंगुअल बैच है, यानी कि बाईलिंगुअल मतलब आप चाहे हिंदी बैकग्राउंड से, मतलब चाहे आप हिंदी मीडियम से तैयारी कर रहे हैं या फिर इंग्लिश मीडियम से, दोनों ही लोग मतलब दोनों ही मीडियम्स वाले जो स्टूडेंट्स हैं वो यहाँ पर अपने आप को एनरोल करा सकते हैं और एक शानदार तैयारी अपने आप को एक अलग लेवल पर ले जाने के लिए आप लोगों के लिए बहुत ही बेहतरीन क्लास साबित हो सकती हैं। बहुत ही शानदार कोर्सेज ये हमारे जो पेड कोर्सेज चल रहे हैं, शानदार कोर्सेज आप लोगों के लिए हो सकते हैं। समर्पण बैच के लिए बात करें साथियों में तो देखिए यहाँ पर आप लोगों को अगर आप यू, यूपी के आर ओ ए आर ओ जो कि वैकेंसीज आने वाली हैं उनके लिए तैयारी कर रहे हैं तो ये 300 घंटे का स्मार्ट कार्यक्रम होगा। यहाँ पर आपको डेली बेसिस पर लाइव क्लासेज आपको और रिकॉर्डेड क्लासेज भी आपको प्रोवाइड कराई जाएंगी। सभी कक्षाएं एक्सपर्ट फैकल्टीज के द्वारा होंगी। और इसके अलावा जो क्लास का मीडियम क्या होगा तो साथियों मीडियम हिंदी और इंग्लिश दोनों ही होने वाला है आपको, चाहे आप हिंदी मीडियम से हैं या फिर इंग्लिश मीडियम से। इसके अलावा weekly एवेल्युएशन भी आप लोगों का यहाँ पर कराया जाएगा। तो गाइज 77% डिस्काउंट इस पर भी चल रहा है और ये डिस्काउंट है 31 अगस्त तक। और अगर आपको ये डिस्काउंट लेना है साथियों तो आप लोगों को कोड यूज करना है E D four double zero. Clear guys. चलिए अब हम आज की जो अपनी क्लास को शुरुआत करते हैं। जल्दी से आप लोग सेशन को शेयर कर देंगे, जल्दी से जल्दी से शेयर, सेशन को शेयर करेंगे ताकि सभी लोग इससे जुड़ जाएं। देखिए जो पहला इंपॉर्टेंट सवाल है गाइज वो है प्रतिवर्ष विश्व गुजराती भाषा दिवस कब मनाया जाता है? तो गाइज प्रतिवर्ष विश्व गुजराती भाषा दिवस 24 अगस्त को मनाया जाता है। क्या उद्देश्य है इसके? देखिए इस भाषा को हम बात करें तो जो गुजराती भाषा के महान लेखक थे वीर नर्मद इनका नाम था और इनका जो पूरा नाम था वो नर्मदा शंकर लाल शंकर दवे। इनकी जयंती के अवसर पर, क्योंकि गुजरात के ये गुजराती भाषा के लेखक थे, गुजराती साहित्य को बढ़ावा देने में इनकी महत्वपूर्ण भूमिका रही थी, गुजराती भाषा के निर्माता इनको जान माना जाता है, तो इसीलिए इनकी जयंती के अवसर पर प्रतिवर्ष 24 अगस्त को विश्व गुजराती भाषा दिवस मनाया जाता है। साथियों क्लियर? क्यों मनाया जाता है ये? क्योंकि कवि जो नर्मद थे उन्होंने गुजराती भाषा का निर्माता उनको माना जाता है। गुजराती भाषा को बढ़ावा देने के लिए ये दिवस मनाया जाता है। गुजराती साहित्य को अंतर्राष्ट्रीय बनाने में इन्होंने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। इनका जन्म कब हुआ था? 24 ऑफ अगस्त 1833 को गुजरात के सूरत में इनका जन्म होता है और ये एक ब्राह्मण परिवार से संबंध रखते थे। ठीक है, 22 साल की उम्र में इन्होंने अपनी पहली पोएम लिखी थी। तो गाइज ये थी बात करें हमने विश्व गुजराती भाषा दिवस के बारे में। अब ये जो इंपॉर्टेंट सवाल हैं इनको देख लेते हैं, जो कि आपके परीक्षा के लिए, आपके एग्जाम के लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है गाइज। देखिए जल्दी से आप लोग शेयर कर दीजिए और आप मुझे बताइए कि वर्ल्ड सीनियर सिटीजन्स डे कब मनाया जाता है। जल्दी से आंसर करेंगे आप लोग। इसके अलावा आप मुझे आंसर करिए कि विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है, विश्व टीबी डे कब मनाया जाता है, विश्व कैंसर डे कब मनाया जाता है। जल्दी से आप लोग तीनों सवालों के आंसर आप लोग करेंगे। तो चलिए जो हम पहला सवाल है उसको देख लेते हैं। विश्व जल सप्ताह ये कब से कब तक ये चल रहा है साथियों? 23 अगस्त से लेकर के 1 सितंबर के बीच इस पूरे वीक को मनाया जा रहा है, सेलिब्रेट इसको, इसको जो ऑर्गेनाइज किया जा रहा है। नेक्स्ट, दास व्यापार और उसके उन्मूलन के स्मरण के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस ये मनाया जाता है साथियों 23 अगस्त को। वर्ल्ड सीनियर सिटीजन्स डे 21 अगस्त को मनाया जाता है। विश्व मच्छर दिवस 20 अगस्त को मनाया जाता है। अक्षय ऊर्जा दिवस ये भी 20 अगस्त को मनाया जाता है, आप लोगों को याद रखना। नेक्स्ट, सद्भावना दिवस 20 अगस्त को मनाया जाता है। और आप लोग मुझे बताइए सद्भावना दिवस क्यों मनाया जाता है, यानी कि किस क्या कोई किसी की जयंती है, किस किस लिए मनाया जाता है सद्भावना दिवस? जल्दी से आप लोग कमेंट सेक्शन में आंसर करिए, सभी लोग आंसर किया करिए, ठीक है। नेक्स्ट है विश्व मानवतावादी दिवस। विश्व मानवतावादी दिवस साथियों ये मनाया जाता है 19 अगस्त को। क्लियर? कब मनाया जाता है गाइस विश्व मानवतावादी दिवस? तो साथियों विश्व मानवतावादी दिवस जो है ये मनाया जाता है 19 अगस्त को। चलते हैं आगे। नेक्स्ट जो हमारा सवाल है गाइस वो है हाल ही में संपन्न हुआ अंतर्राष्ट्रीय खगोल विज्ञान और खगोल भौतिकी ओलंपियाड में भारत पदक तालिका में कौन से स्थान पर रहा है? तो देखिए गाइस भारत ने अभी जो ये संपन्न हुआ यहाँ पर 3 गोल्ड जीते हैं और 3 गोल्ड के साथ में साथियों भारत जो है तीसरे स्थान पर है। आप लोगों को याद रखना है किसके साथ में? सिंगापुर के साथ में, यानी कि सिंगापुर भी कौन से नंबर पर है? तीसरे नंबर पर, और भारत भी तीसरे नंबर पर है। जबकि पहले नंबर पर साथियों कौन है? वो है 5 गोल्ड के साथ में पहले नंबर पर है ईरान। ये 15वां अंतर्राष्ट्रीय ओलंपियाड ये हुआ था 14 से इक्कीस, 21 अगस्त 2022 तक। कहां पर? आप लोगों को ध्यान रखना साथियों, जॉर्जिया के कुटैसी में इसको आयोजित किया गया था और भारत ने 3 स्वर्ण जीते हैं, 2 रजत पदक जीते हैं। क्लियर? और भारत ने पदक तालिका में कौन से स्थान पर है? तीसरे स्थान पर है, आप लोगों को याद रखना है। अब चूंकि जॉर्जिया की बात हो रही है साथियों तो जॉर्जिया के बारे में बात कर लेते हैं। देखिए ये है जॉर्जिया का मैप, आप लोग यहां देख सकते हैं। तबलिसी इसकी राजधानी है और ये बाउंड्री अपनी शेयर करता है साथियों ब्लैक सी से।
ब्लैक सी गाइस बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। इसके अलावा और कौन-कौन से देश हैं जो ब्लैक सी से अपनी बाउंड्री शेयर करते हैं? ये है साथियों रसिया, यूक्रेन, यूक्रेन के अलावा है यहाँ पर है रोमानिया, ये है बुल्गारिया और ये है टर्की, इसके अलावा ये जॉर्जिया। तो ये सभी देश आप लोग इनके नाम याद रखने हैं आप लोगों को, क्योंकि यहाँ से सवाल इस तरह से बनते हैं कि पूछ लेगा आपसे कि ब्लैक सी से कौन सा देश बाउंड्री शेयर करता है या नहीं करता है, तो आप लोगों को याद रखना है। क्लियर? चलते हैं आगे। नेक्स्ट जो हमारा सवाल है वो है, जो कि इंपॉर्टेंट सवाल है आपके एग्जाम के लिए, इंडिया ओपन बैडमिंटन 2022 हाल ही में यह संपन्न हुआ था कुछ महीने पहले। यहां पर खिताब मतलब किसने जीता, आपसे पूछा है कि विजेता कौन है, तो ये लक्ष्य सेन विजेता है। आप मुझे बताइए कि कॉमनवेल्थ गेम्स में लक्ष्य सेन ने कौन सा मेडल जीता है? ये बैडमिंटन के खिलाड़ी हैं, आप लोगों को याद रखना, लक्ष्य सेन कौन सा मेडल जीता, आप लोग जल्दी से आंसर करेंगे। चवालीसवां शतरंज ओलंपियाड कहां पर हुआ? ये हुआ चेन्नई में। राष्ट्रमंडल खेल 2022 बर्मिंघम, अभी जो है संपन्न हुए हैं बर्मिंघम में, और बर्मिंघम कहां पर है? इंग्लैंड में। नेक्स्ट है 33वां ओलंपिक 2024, ये कहां पर होगा? पेरिस में होगा 2024 में, और पेरिस फ्रांस में। आप लोगों को याद रखना है साथियों, 33वां जो ओलंपिक है कहां पर होगा? पेरिस में। और 32वें कहां पर हुए हैं? 32वें ओलंपिक कहां पर हुए हैं? जल्दी से आंसर करिए। नेक्स्ट है खेलो इंडिया यूथ गेम्स, ये हरियाणा में हुए थे साथियों। इसका जो शुभंकर है मैस्कॉट वो है धाकड़। क्लियर, ध्यान रखना है आप लोगों को। नेक्स्ट है खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स, ये बेंगलुरु में हुए थे और इनका जो शुभंकर है वो है वीरा। फीफा वर्ल्ड कप दोहा में होगा, कतर में, आप लोगों को याद रखना है। चलते हैं आगे, ये हमने यहां पर डिस्कस किए इंपॉर्टेंट सवालों के साथ में ये जो क्वेश्चन। अब आगे चलते हैं और नेक्स्ट जो हमारा सवाल है साथियों वो है कि शंघाई सहयोग संगठन के रक्षा मंत्रियों के सम्मेलन का आयोजन कहां हो रहा है? देखिए एससीओ के रक्षा मंत्रियों का सम्मेलन हो रहा है, जहां ध्यान रखिएगा जो इनकी शिखर बैठक होगी वो नवंबर में होगी, बाद में होगी, ठीक है। ये हो रहा है साथियों उज्बेकिस्तान में, उज्बेकिस्तान में हो रहा है। और अभी यहां पर जो भाग ले रहे हैं हमारे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने पार्टिसिपेट किया और उन्होंने अन्य देशों के कजाकिस्तान, बेलारूस, इनके रक्षा मंत्रियों के साथ भी मुलाकात करी, यानी कि बाइलेटरल मीटिंग इनकी ऑर्गेनाइज करी थी। तो आप लोगों को याद रखना, राइट आंसर इसका ए है, ठीक है। उज्बेकिस्तान की राजधानी कहां पर हो रहा? ताशकंद में। भारत के अलावा चीन, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, पाकिस्तान, रूस, ताजिकिस्तान और उज्बेकिस्तान, इनके विदेश मंत्रियों ने भी यहां पर भाग लिया है, ठीक है। बैठक में साथियों कब होगा ये? सितंबर में, नवंबर बोला नहीं, सितंबर में होंगे। समरकंद में आयोजित होने वाला राष्ट्राध्यक्षों के आगामी जो एससीओ की बैठक कहां पर होगी? 15 से 16 सितंबर के बीच समरकंद में होगी, आप लोगों को याद रखना है, क्लियर। और इसीलिए ये राज, ये जो रक्षा मंत्रियों का सम्मेलन, इसीलिए आयोजन इसका किया गया था कि जो शिखर सम्मेलन होगी उसकी तैयारी किस लेवल पर पहुंच चुकी है, उनकी तैयारियों को जायजा लेना, उन पर चर्चा करना, और इसके अलावा इंटरनेशनल और जो रीजनल मुद्दे हैं उन पर भी बातचीत करने के लिए ये मीटिंग हुई है डिफेंस मिनिस्टर्स की। एससीओ के बारे में बात हो रही है तो पहले आप लोग एससीओ के बारे में जानिए, तब इसके सदस्यों को हम लोग देखेंगे। देखिए एससीओ की बात करें तो साथियों ये एक, आ, एक इसकी फुल फॉर्म है संघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन, एक यूरेशियन पॉलिटिकल और इकोनॉमिक सिक्योरिटी ऑर्गेनाइजेशन है ये। इसकी स्थापना कब होती है साथियों? 15 जून 2011 को शंघाई में, यानी कि चाइना की शंघाई में इसकी स्थापना होती है और हेडक्वार्टर है इसका बीजिंग में। आप लोगों को याद रखना है हेडक्वार्टर कहां पर है? बीजिंग में। फाउंडर जो मेंबर्स हैं इसके वो हैं China, Russia, Uzbekistan, Kazakhstan, Tajikistan और किर्गिस्तान। किर्गिस्तान तो ये याद रखना, ये तो हैं इसके फाउंडर मेंबर। और जबकि अभी फिलहाल इसमें टोटल मेंबर कितने हैं? देखिए 8 मेंबर हैं अभी, लेकिन 9 होने वाले हैं। ये जो ईरान है ना, इसमें शामिल हो चुका है और सितंबर में ये इसमें जो है शामिल हो जाएगा, जिसे एससीओ ने भी अपनी सहमति जता दी है। तो ध्यान रखना अब टोटल मेंबर 9 होने वाले हैं। 2017 में भारत और पाकिस्तान इसमें शामिल हुए थे। क्लियर? अब इसके मेंबर्स की बात करें तो ये इसके मेंबर हैं, आप देख सकते हैं China, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Russia, Tajikistan, Uzbekistan, India, Pakistan. Observer states कौन कौन से हैं? अफगानिस्तान, बेलारूस, ईरान और मंगोलिया, ये इसके होते हैं ऑब्जर्वर, ये जो ऑब्जर्वर स्टेट्स। जबकि डायलॉग स्टेट्स की बात करें या डायलॉग पार्टनर्स की बात करें तो ये हैं Armenia, Azerbaijan, Cambodia, Nepal, Sri Lanka, Turkey. ये कुछ जो देश इसके डायलॉग कंट्रीज हैं। चलिए ये बात करी हमने एससीओ के बारे में। अब आगे चलते हैं और कुछ बातें कर लेते हैं हम लोग अपने जो इंपॉर्टेंट सवाल हैं आज के हमारे, इससे रिलेटेड, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है आने वाले एग्जाम्स के लिए। यहां से आप लोगों को साथियों छपने वाले सवाल हैं, ये डायरेक्ट सवाल यहां पर मिल जाएंगे जो कि एग्जाम में सीधे सीधे आपसे पूछ सकता है कि हाल ही में राष्ट्रमंडल संसदीय सम्मेलन का आयोजन कहां पर हुआ? ये हुआ साथियों कनाडा में, आप लोगों को याद रखना है। और इसमें हमारे जो प्रतिनिधि मंडल गया था भारत का, उसकी प्रतिनिधि मंडल का जो नेतृत्व किसने किया था? हमारे लोकसभा अध्यक्ष ने। और लोकसभा अध्यक्ष कौन है? ये है ओम बिरला। क्लियर? नेक्स्ट है, हाल ही में चर्चा में रहा आर्टेमिस मिशन, ये संबंधित है किससे? देखिए ये नासा का मिशन है, अमेरिका का, और किससे संबंधित है? तो साथियों ये जो है ये मून मिशन है, आप लोगों को याद रखना है। जो आर्टेमिस मिशन है, आर्टेमिस 3, ये कैसा मिशन है? मून मिशन है नासा का। नेक्स्ट है regional anti terrorist structure RATS, ये किससे संबंधित है? ये साथियों एससीओ का एक जो है बॉडी है, ये आप लोगों को याद रखना है रेट्स। और ये जो फोकस करता है, इस बात पर फोकस करता है कि पूरे वर्ल्ड में टेररिस्ट की जो घटना है वो घटना ना हो, टेररिज्म, एक्सट्रीमिज्म, इन पर यह विचार करता है, इनको कम करने के लिए काम करता है। Regional anti terrorist structures RATS आप लोगों को याद रखना है। एससीओ का नवीनतम, नवीनतम सदस्य देश कौन सा है? ईरान, नौवां देश है, आप लोगों को याद रखना है। नेक्स्ट है, हाल ही में एशियाई क्षेत्रीय फोरम एशियाई रीजनल फोरम के वर्चुअल सम्मेलन की मेजबानी किसने की थी? तो गाइज ये की थी केंद्रीय निर्वाचन आयोग ने। क्लियर? चल दिए। नेक्स्ट जो सवाल है वो है चवालीसवें शतरंज ओलंपियाड 2022 में ओपन श्रेणी में शीर्ष स्थान कौन रहा, शीर्ष स्थान पर कौन रहा है? तो गाइज जो चवालीसवें शतरंज ओलंपियाड कहां पर हुए हैं? चेन्नई में हुए हैं। और इसमें जो शीर्ष स्थान पर रहा है तो वो रहा है गाइज उज्बेकिस्तान। क्लियर? और भारत, भारत रहा है दोस्तों तीसरे नंबर पर। तो ये सारी बातें हमने डिस्कस करी। चलिए नेक्स्ट आगे चलते हैं और अपना जो आज का जो नेक्स्ट हमारा सवाल है वो देख लेते हैं। नेक्स्ट सवाल है साथियों, वर्ष 2022 के लिए पुलित्जर पुरस्कार के लिए किसे चुना गया? सबसे पहले आप ये जानिए कि पुलित्जर पुरस्कार जो हैं ये क्यों, मतलब किस क्षेत्र में दिए जाते हैं। तो आप लोगों को याद रखना है ये किस लिए दिए जाते हैं, पत्रकारिता के लिए दिए जाते हैं, आप लोगों को याद रखना है पुलित्जर पुरस्कार। और ये अब की बार जो चुने गए हैं ये, ये चुने गए हैं साथियों फहमीदा अजीम, यहां पर आप इनको देख सकते हैं। नेक्स्ट है एंथनी डेल कर्नल और जोस एडम्स, इन सभी को ये पुलित्जर पुरस्कार के लिए चुना गया है। तो राइट आंसर इसका डी। इनके बारे में अगर डिटेल से बात करें तो देखिए ये, ये जो ये चार लोगों को दिया गया है और अमेरिका की एक ऑनलाइन मैगजीन है जिसका नाम है इनसाइडर। इनसाइडर मैगजीन में ये सभी लोग काम करते हैं। और जो आप लोगों को ये नाम याद रखना है फहमीदा अजीम का, क्योंकि हमारी पड़ोसी देश की मूल की रहने वाली है, बांग्लादेश मूल की, अमेरिका की ये चित्रकार और कहानीकार हैं, आप लोगों को इनका नाम याद रखना है, ठीक है। फहमीदा अजीम कहाँ की है ये? ये बांग्लादेश मूल की है, आप लोगों को ये याद रखना है। और ये पुरस्कार दिया गया है इनको सचित्र व्याख्यात्मक रिपोर्टिंग और कमेंट्री की श्रेणी के लिए दिया जा रहा है। इनसाइडर पत्रिका के चार पत्रकारों को दिया गया, कौन कौन? Anthony Dane Colonel, Josh Adams, Walt Hickey और फहमीदा अजीम। इन चारों को यह चुना गया है। क्यों चुना गया है? क्योंकि इन्होंने देखिए जो चीन में उइगर मुस्लिम्स हैं उनका जो उत्पीड़न हो रहा है, उनके उत्पीड़न की इन्होंने तस्वीरें, इन्होंने रिपोर्टिंग, ये सब काम इन्होंने बहुत ही बेहतरीन तरीके से किया था, इसलिए इनको चुना गया है। फहमीदा अजीम के बारे में बात करें तो इनका जन्म कहां पर हुआ था? बांग्लादेश में, और बाद में ये कहां बस गई? अमेरिका में। क्लियर सारी बातें? चलते हैं आगे। नेक्स्ट, अब चूंकि पुरस्कारों की बात हो रही है तो मैंने सोचा क्यों ना जो इंपॉर्टेंट पुरस्कार हैं और जो न्यूज में रहे हैं उनको यहां पर शामिल कर लिया जाए, ठीक है। तो देखिए लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार 2022 पहली बार दिया गया है, आप लोगों को याद रखना है। किसको दिया गया है? तो गाइज ये जो पुरस्कार है ये दिया गया है नरेंद्र मोदी को। नेक्स्ट है इकतीसवां सरस्वती सम्मान 2021 रामदरस मिश्र को दिया गया है। छप्पनवां ज्ञानपीठ पुरस्कार 2022 ये दिया गया गाइज नीलमणि फूपन को। क्लियर। और सत्तावनवां, सत्तावनवां ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया था दामोदर मौजा को। तो आप लोगों को नाम याद रखने दोनों के, छप्पनवां नीलमणि फूपन और सत्तावनवां दामोदर मौजा। नेक्स्ट साहित्य अकेडमी पुरस्कार 2021 हिंदी के लिए दिया गया है साथियों दयाप्रकाश सिन्हा को, ठीक है। हिंदी के लिए किसको दिया गया है? दयाप्रकाश सिन्हा को। जबकि अगर मैं बात करूं साथियों इंग्लिश का किसको दिया गया है, तो गाइस ये दिया गया नमिता गोखले को।
क्लियर? चलते हैं आगे। नेक्स्ट जो हमारा सवाल है वो है मिस इंडिया वर्ल्ड वाइड 2022। साथियों ये चुना गया खुशी पटेल को। किसको? खुशी पटेल को चुना गया, आप लोगों को याद रखना है। नेक्स्ट है प्रीत, प्रित्जर पुरस्कार 2022 फ्रांसिस कैरे को दिया गया था। दोनों में अंतर है साथियों, पुलित्जर पुरस्कार पत्रकारिता से संबंधित है, जबकि जो प्रित्जर पुरस्कार है साथियों ये संबंधित है आर्किटेक्चर से। क्लियर सारी बातें। और जो नाइन्टी फोर्थ ऑस्कर अवार्ड दिए गए थे उनमें बेस्ट फिल्म का अवार्ड दिया गया है कोडा को। ये सारी बातें आप लोग याद रखना है। चलते हैं आगे और नेक्स्ट जो हमारा सवाल है वो है भारत ने किस राज्य के गरबा नृत्य को यूनेस्को की सांस्कृतिक विरासत सूची में शामिल करने के लिए नामित किया है? तो आप लोग जानिए पहले, सबसे पहले गरबा नृत्य। यहां पर आप देख रहे हैं ये जो महिला डांस कर रही है ये कर रही है गरबा। तो जो गरबा नृत्य है साथियों, गरबा डांस कहाँ का है? ये है साथियों गुजरात का। आप लोगों को याद रखना है इस चीज के बारे में। यूनेस्को के द्वारा देखिए, यूनेस्को यूएन की एक बॉडी है और इसके द्वारा 1945 में इसका जो है गठन किया जाता है। इसका इसके द्वारा दो लिस्ट जारी की जाती हैं। एक में होता है सांस्कृतिक अमूर्त विरासत सूची, अमूर्त धरोहर शामिल होती है एक में, और दूसरी में होती है विश्व धरोहर। ठीक है, ध्यान रखना। तो जो है विश्व धरोहर में अभी फिलहाल 40 साइट शामिल हैं और लेटेस्ट है धोलावीरा। अमूर्त धरोहर ऐसी ऐसी साइट होती हैं साथियों जिनको हम छू नहीं सकते। अब जो डांस है, क्या डांस को आप छू सकते हैं? नहीं छू सकते ना। तो उसी तरह से जो लेटेस्ट है चौदहवीं, ठीक है, चौदह साइट हैं इसमें, मतलब चौदह अमूर्त धरोहर है भारत की। जो लेटेस्ट है वो है दुर्गा पूजा, और दुर्गा पूजा कहाँ की है? ये है गाइज पश्चिम बंगाल की। ये सारी बातें हमने इस सूचियों के बारे में बात करी। तो जो गरबा नृत्य है वो गुजरात का है, आप लोगों को याद रखना। राइट आंसर सी। इसके बारे में और कुछ डिटेल से बात करें तो देखिए, भारत ने गरबा नृत्य को संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक वैज्ञानिक तथा सांस्कृतिक संगठन यूनेस्को, यूनेस्को की फुल फॉर्म, फुल फॉर्म क्या है? ये है साथियों United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation, यानी कि यूएनएस शैक्षिक संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक वैज्ञानिक और सांस्कृतिक संगठन, इसकी सांस्कृतिक सूची में शामिल किए जाने के लिए नामित किया है। गुजरात का है और यूनेस्को के निदेशक एरिक फॉल्ट हैं। इन्होंने कहा है कि यूनेस्को की अमूर्त सांस्कृतिक विरासत में पिछले वर्ष दुर्गा पूजा को शामिल किया था, जैसा मैंने अभी बताया, चौदहवीं ये सांस्कृतिक विरासत थी, अमूर्त विरासत जिसको बोलते हैं। और अब उसके बाद में भारत ने गरबा को वर्ष 2022 के लिए अभी नॉमिनेट किया है। क्लियर। अब ये गुजरात का मैप आप देख सकते हैं, ये गुजरात है, यहाँ पर इसकी कैपिटल है गांधीनगर, यहाँ पर आप ओखा बंदरगाह देख सकते हैं ये, और ये कच्छ की खाड़ी है, ये खंबात की खाड़ी है यहाँ पर। क्लियर। ये सारी बात हमने इसके बारे में डिस्कस करी। अब कुछ और हम जो यूनेस्को के बारे में बात कर लेते हैं, जैसा मैंने बताया फुल फॉर्म क्या है यूनेस्को की। यूनेस्को की फुल फॉर्म है साथियों United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation, संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक वैज्ञानिक और सांस्कृतिक संगठन यूनेस्को संयुक्त राष्ट्र का एक घटक है।
और इसकी जो स्थापना होती है वो होती है गाइस 16 नवंबर 1945 को। उद्देश्य क्या है ये इसका? इसका उद्देश्य है देखिए एजुकेशन और कल्चर के माध्यम से अंतर्राष्ट्रीय सहयोग और शांति और सुरक्षा को बढ़ावा देना। किसके टोटल कंट्री कितनी है इसमें जो शामिल है वो 193 इसके सदस्य देश हैं। मुख्यालय हेडक्वार्टर इसका पेरिस में है और इसकी दो प्रमुख सूची है ये इसकी यूनेस्को की, जैसे मैंने अभी बताया, विश्व धरोहर और अमूर्त धरोहर। क्लियर? चलिए चलते हैं आगे और अब जो है हम अपने कुछ इंपॉर्टेंट जो सवाल हैं उनके बारे में डिस्कस कर लेते हैं जो कि आपके एग्जाम की दृष्टि से बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है गाइस। बात करते हैं महत्वपूर्ण पुरस्कारों की। ये पुरस्कार हैं, इसको काट लीजिएगा आप लोग, यहां पर सवाल कर लीजिएगा। महत्वपूर्ण सवाल देखिए, यूनेस्को की विश्व विरासत सूची में भारत के कुल कितने स्थल शामिल हैं? 40। और 40वां कौन सा है लेटेस्ट? 40वां है साथियों धौलावीरा। ठीक है, हड़प्पन साइट है, हड़प्पा सभ्यता की एक साइट है धौलावीरा, गुजरात में। क्लियर? नेक्स्ट नवीनतम स्थल, अभी हमने बात करी धौलावीरा। अमूर्त विश्व धरोहर ये है 14, और इसमें लेटेस्ट कौन सी है? अमूर्त विश्व धरोहरों में भारत की 14 जो धरोहर शामिल हैं। और लेटेस्ट की बात करूं मैं गाइज तो लेटेस्ट है दुर्गा पूजा। कौन सी है? दुर्गा पूजा। कौन से राज्य में ये सेलिब्रेट की जाती है, मनाई जाती है? तो ये मनाई जाती है गाइज पश्चिम बंगाल में। क्लियर? चलते हैं आगे। नेक्स्ट है, किस राज्य का लिविंग रूट ब्रिज हाल ही में यूनेस्को की विश्व धरोहर की संभावित सूची में नामित किया है? तो गाइज ये किया है मेघालय। क्लियर? चलिए, कंबाला महोत्सव कर्नाटका में और बथुकम्मा त्योहार ये तेलंगाना का त्योहार है। तो ये सारी बातें आप लोगों को याद रखनी है। ये सारी चीजें हमने यहां पर डिस्कस करी इंपॉर्टेंट सवालों के साथ में। अब चलते हैं आगे। अब देखिए ये जो इंफॉर्मेशन आपके लिए हमारा जो कोर्सेज, स्मार्ट कोर्सेज के बारे में, missionsdm 2.0 और समर्पण बैच, अगर आप तैयारी करना चाहते हैं, आप, आप अपनी बहुत ही अच्छे से अपनी तैयारी को एक अलग लेवल पर ले जाना चाहते हैं, तो आप लोगों के लिए ये ये जो ये कोर्सेज हैं साथियों बहुत ही बेस्ट कोर्सेज हो सकते हैं ये। क्लियर? और यहाँ पर आप लोग missionsdm 2.0, समर्पण बैच इनसे जुड़ सकते हैं। 77% का यहाँ पर डिस्काउंट चल रहा है। अगर डिस्काउंट आपको लेना है तो यह आपको, आप लोगों के लिए अवेल होगा अगर आप कोड यूज करते हैं E D four double zero. Clear? और अधिक जानकारी के लिए आप हमारे इन नंबर्स पर seven zero triple one two seven double two six इन पर कॉल करके पूछ सकते हैं। ध्यान रखिएगा दोस्तों, ये जो कोर्सेज हमारे शुरू हो रहे हैं वो 5 सितंबर से शुरू होंगे और जो डिस्काउंट है वो 31 अगस्त तक चलेगा, 31 अगस्त तक है, आप लोगों को याद रखना है।
तो चलिए आगे चलते हैं और जो अगला सवाल है हमारा वो है, हाल ही में एशियाई अंडर 18 चैंपियनशिप में भारतीय पुरुष वॉलीबॉल टीम ने कौन सा पदक जीता है? तो देखिए जो साथियों हमारा जो एशियाई अंडर 18 चैंपियनशिप जो हो रही है, ये जो संपन्न हुई है, यहाँ पर भारतीय जो पुरुष वॉलीबॉल टीम ने इन्होंने जीता है ब्रॉन्ज मेडल, कांस्य पदक जीता है। गाइस आप लोगों को याद रखना है, अंडर 18 है ये। अंडर 18 का मतलब, अंडर 18 का मतलब होता है कि 18 साल से कम उम्र के प्लेयर्स इसमें शामिल हैं इस चैंपियनशिप में, जो हमारी ये पुरुष वॉलीबॉल टीम है। क्लियर? इसके बारे में और डिटेल से जानें तो देखिए ये कहां पर हो रही है, ये हो रही है साथियों ईरान के तेहरान में, ये आप लोगों को याद रखना है। और भारत ने किसको हराकर जीता है ये कांस्य पदक? तो ये देखिए कोरिया को हराकर 3-2 से हराया है। क्लियर? 3-2 से हरा करके इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता है। भारतीय टीम की जीत में ये जो प्लेयर्स हैं आशीष स्वैन, आर्यन बलियान, खुश सिंह और कार्तिक शर्मा, इनकी अहम भूमिका रही थी। जो शुरुआती मैच हुआ था उसमें भारत ने किसको हराया? कोरिया को। लेकिन जो सिल्वर मेडल वाला, वाला जो मैच था, यानी कि सेमीफाइनल मैच में भारत ने ईरान से हार गया भारत, तो इसलिए भारत को कांस्य मेडल से ही आ, इन्होंने कांस्य मेडल जीता है। आप लोगों को याद रखना है, ब्रॉन्ज से ही इन्होंने इनको संतोष करना पड़ा। चलते हैं आगे, अब ईरान के बारे में जान लेते हैं। देखिए ईरान, इसकी कैपिटल है तेहरान, यहाँ पर है और यहीं पर ये मैचेस हो रहे हैं, चैंपियनशिप हो रही है। इसके इधर कैस्पियन सी को आप लोग याद रखिएगा, कैस्पियन सी से इसकी बाउंड्री लगती है यहाँ पर। यह है पर्शियन गल्फ यानी कि फारस की खाड़ी, और यहाँ पर है ओमान की खाड़ी। क्लियर? इधर इसकी बाउंड्री अफगानिस्तान से लगती है, यहाँ पर तुर्कमेनिस्तान से लगती है, इधर अजरबैजान, आर्मेनिया, इराक, ये कुछ कंट्रीज हैं, और नीचे है सऊदी अरबिया। सऊदी अरेबिया से डायरेक्ट इसकी बाउंड्री शेयर नहीं होती, लेकिन पर्शियन गल्फ के तहत होती है। क्लियर? चलते हैं आगे और अगला <coughs> अब जो है हम लोग साथियों हमारे जो इंपॉर्टेंट सवाल हैं उनको डिस्कस कर लेते हैं। देखिए इंपॉर्टेंट सवालों की अगर बात करूं मैं तो सबसे पहला जो सवाल है वो है हमारा कि नेशनल स्पोर्ट्स क्लाइंबिंग प्रतियोगिता हाल ही में ये संपन्न हुई है, कहां पर? उत्तराखंड। उत्तराखंड में साथियों एक इंस्टीट्यूट है national Nehru, N I M, Nehru institute of mountaineering, तो यहीं पर ये पहली बार हुआ है, ये संपन्न हुई है क्लाइंबिंग प्रतियोगिता। मीराबाई चानू के अगर बारे में बात करें तो ये वेट लिफ्टिंग से संबंधित हैं, आप लोगों को याद रखना है। क्लियर? कौन सा गेम है इनका? वेट लिफ्टिंग। और कहाँ की रहने वाली है? ये मणिपुर की रहने वाली हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट नाम है साथियों, ये याद रखना आप लोगों को। आपको मैचिंग के सवाल आ सकते हैं यहां से। क्लियर? नेक्स्ट है रणजी ट्रॉफी। रणजी ट्रॉफी की बात करें तो क्रिकेट की एक ट्रॉफी है, क्रिकेट का टूर्नामेंट है, और इसका जो विजेता है वो है मध्य प्रदेश। क्लियर? चलिए नेक्स्ट सवाल है प्रो कबड्डी लीग का विजेता दबंग दिल्ली रहा है अब की बार, और संतोष ट्रॉफी का विजेता ये कौन है? ये केरल है। कौन सी ट्रॉफी है, मतलब कौन सा अब की बार ये टूर्नामेंट, कौन सा एडिशन है? तो गाइज ये है सेवेंटी फिफ्थ, आप लोगों को ये भी याद रखिएगा। क्लियर सारी बातें? तो आप लोगों को ये याद रखना है कौन सा टूर्नामेंट है ये, सेवेंटी फिफ्थ, पिछहत्तरवें नंबर का संस्करण है, ये भी आप लोगों को याद रखना है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं कि सीनियर राष्ट्रीय पुरुष वॉलीबॉल चैंपियनशिप का विजेता कौन है? गाइज ये है हरियाणा। नेक्स्ट जो सवाल है वो है टोक्यो ओलंपिक में पहला पदक किसने जीता? तो गाइज ये जीता था मीराबाई चानू ने, आप लोगों को याद रखना है। टोक्यो ओलंपिक कौन से नंबर के थे? 32 नंबर के थे। 33 नंबर के यानी कि ओलंपिक जो 33वें ओलंपिक होंगे कब होंगे? 2024 में होंगे। कहां पर होंगे? पेरिस में होंगे। ये सारी बातें हमने डिस्कस करी। चलिए अब आगे चलते हैं और अगला सवाल देख लेते हैं हम अपना आज का। साथियों जो नेक्स्ट हमारा सवाल है वो है एशिया के सबसे बड़े प्राइवेट हॉस्पिटल का उद्घाटन कहां पर किया गया है? तो देखिए जैसा कि आप जानते हैं अभी हाल ही में आज मतलब कल 24 तारीख को, अगस्त 24 को प्रधानमंत्री मोदी दो राज्यों की यात्रा पर हैं। कहां कहां पर? हरियाणा और पंजाब। तो ये हरियाणा पहुंचे और हरियाणा में जो उन्होंने, हरियाणा का एक डिस्ट्रिक्ट है साथियों फरीदाबाद, यहां पर इन्होंने एशिया के सबसे बड़े प्राइवेट हॉस्पिटल का इन्होंने उद्घाटन किया है, आप लोगों को याद रखना है। और उसके बाद में ये पंजाब भी पहुंचे, पंजाब में भी इन्होंने जहांगीर होमी भाभा जो कैंसर हॉस्पिटल, कैंसर हॉस्पिटल उसका भी अनावरण, उसको भी देश को समर्पित किया। इसके अलावा एक रिसर्च लैब भी इन्होंने जिसका क्या बोलते हैं होमी जहांगीर अनुसंधान केंद्र, ये भी राष्ट्र को समर्पित किया। इस हॉस्पिटल के बारे में बात करें तो देखिए ये टोटल 133 एकड़ में फैला हुआ और 2600 बेड हैं इसमें अभी फिलहाल। इसमें जो खर्चा हुआ है वो 6000 करोड़ रुपए का इसको खर्चा हुआ है। इसके अलावा इसकी कुछ और बातें करें तो इसको जो प्रबंधन मैनेजमेंट किसके द्वारा किया जाएगा गाइज? तो गाइज मैनेजमेंट किया जाएगा माता अमृतानंदमयी मठ के द्वारा, आप लोगों को याद रखना है। किसके द्वारा? अत्याधुनिक फैसिलिटीज से ये, इसको लैश किया गया है और जो इसका मैनेजमेंट जो किया जाएगा वो किया जाएगा माता अमृतानंदमयी मठ के द्वारा इसका प्रबंधन किया जाएगा। अस्पताल ये एशिया का सबसे बड़ा प्राइवेट अस्पताल है और यहाँ पर तो रही है हरियाणा की बात। इसके अलावा जब ये पंजाब में पहुंचे तो पंजाब के मोहाली में होमी जहांगीर भाभा कैंसर हॉस्पिटल और इसके अलावा अनुसंधान केंद्र भी राष्ट्र को समर्पित किया है, आप लोगों को याद रखना है। क्लियर? चलिए चलते हैं आगे और अगला हम अब जो है इनके बारे में कुछ और चीजें डिस्कस कर लेते हैं। जो हरियाणा की बात हो रही है तो चलिए हरियाणा के बारे में थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। देखिए हरियाणा का ये मैप आप देख सकते हैं, ये इंडिया का मैप है और यहाँ पर एक छोटा सा जो स्टेट ये हरियाणा है। हरियाणा की कैपिटल चंडीगढ़ है। बंडारू दत्तात्रेय यहाँ के गवर्नर हैं और मनोहर लाल खट्टर इसके सीएम है, चीफ मिनिस्टर हैं। विधानसभा सीट्स की अगर बात करें तो साथियों यहाँ पर 90 विधानसभा सीट है और लोकसभा की सीट 10 है। 1 नवंबर 1966 को इसका गठन होता है, आप लोगों को याद रखना। पंजाब से अलग करके इसको गठित किया जाता है। क्लियर सारी बातें? ये बातें हमने हरियाणा के बारे में डिस्कस करी। अब देखिए कुछ इंपॉर्टेंट सवाल देख लेते हैं जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है गाइस।
पहला जो सवाल है वो है, हाल ही में सेकंड पीढ़ी के एथेनॉल संयंत्र का उद्घाटन कहां पर किया गया? तो ये अभी एक वर्चुअल सेमिनार में इसको वर्चुअली प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा इसको अनावरण किया गया था, इसका उद्घाटन किया गया था। कहां पर? पानीपत में। आप लोगों को याद रखना, सेकंड पीढ़ी का एथेनॉल संयंत्र है ये। गुरुग्राम की पहली महिला पुलिस आयुक्त कौन बनी है? तो पहली महिला कमिश्नर जो बनी है गाइज वो बनी है कला रामचंद्रन। आप लोगों को याद रखना है कला रामचंद्रन, इनका नाम याद रखना है आप लोगों को। गुरुग्राम जो कि हरियाणा में है, इनकी पहली महिला पुलिस कमिश्नर कौन बनी है? कला रामचंद्रन। नेक्स्ट है ई अधिगम योजना, ये शुरू किया गाइज हरियाणा ने। इसके तहत होगा क्या? ई अधिगम योजना के तहत देखिए, ई अधिगम योजना के तहत जो भी स्टूडेंट्स नाइन्थ और टेंथ क्लास में हैं उनको फ्री में टैबलेट दिए जाएंगे सरकार के द्वारा। नाइन्थ और टेंथ क्लास के स्टूडेंट्स को आप लोगों को याद रखना है ई अधिगम योजना के तहत। कौन से, कहां पर? हरियाणा सरकार के द्वारा ये शुरू की गई है ये योजना। नेक्स्ट है सूरजकुंड क्राफ्ट मेले का आयोजन कहां पर हुआ? तो ये हुआ था फरीदाबाद में। क्लियर, आपको याद रखना है। और नेक्स्ट है भारत का पहला अनाज एटीएम। गाइस भारत का पहला अनाज एटीएम ये गुरुग्राम में स्थापित किया गया है। जिस तरह से एटीएम से आप पैसे निकालते हैं ना, वैसे ही इस अनाज एटीएम से आप लोग अनाज निकाल सकेंगे। क्लियर, तो आप लोगों को याद रखना है कहां पर? गुरुग्राम में। नेक्स्ट है आईएसए, इंटरनेशनल सोलर अलायंस, इसका हेडक्वार्टर गुरुग्राम में है और एकमात्र अंतरराष्ट्रीय संगठन है साथियों जिसका हेडक्वार्टर कहां पर है? इंडिया में है। क्लियर सारी बातें। चलिए इंपॉर्टेंट सवाल हमने डिस्कस किए, अब आगे चलते हैं और कुछ अपना जो अपना आज का जो नेक्स्ट हमारा सवाल है वो है उसको देख लेते हैं। गाइज सेशन को शेयर जरूर करिए, अगर आप, आपको सेशन अच्छा लग रहा है तो लाइक जल्दी जल्दी से लाइक कर दीजिए, जल्दी से सेशन को सभी लोग मिलकर के शेयर करेंगे। बढ़ते हैं आगे और नेक्स्ट जो हमारा आज का जो सवाल है वो है गाइज, हाल ही में डीआरडीओ यानी कि defence research and development organisation, इन्होंने V L S R S A M, क्या है ये? ये है वर्ट, इसकी फुल फॉर्म है guys vertical launch, vertical launch short range surface to air missile. ध्यान रखना है इसकी फुल फॉर्म, अगर आपको याद रहेगी तो सवाल गलत नहीं होगा। वर्टिकल लॉन्च, जैसा कि नाम से पता लग रहा है इसको कैसे लॉन्च किया गया होगा, वर्टिकली लॉन्च किया। यहां पर देख रहे हैं ये, ये जो मिसाइल ये जा रही है यहां पर, इसको डायरेक्टली वर्टिकल लॉन्च किया गया। ऐसे होता क्या है जनरली कि जिन मिसाइल्स को लॉन्च किया जाता है उनको वर्टिकली लॉन्च नहीं किया जाता, उनको इस तरह से लॉन्च किया जाता है, ऐसे लॉन्च किया जाता है और फिर वो अपने टारगेट को हिट करती हैं। क्लियर। लेकिन इसमें यहां पर वर्टिकली इसको लॉन्च किया गया। मान लीजिए अगर कोई भी इसका जो टारगेट है वो ऊपर से उड़ रहा है बिल्कुल सीधी, यहां से इसको हिट करना चाह रहा है इंडिया में किसी भी पॉइंट को, किसी भी टारगेट तो, तो ये ऊपर डायरेक्टली इसके ऊपर जाकर के इसको नस्ते नाबूद कर सकती है यहां पर।
क्लियर, समझ में आए सारी चीजें? तो देखिए इसका अभी हाल ही में सफल परीक्षण किया किसके द्वारा, डीआरडीओ के द्वारा किया गया। इसको डीआरडीओ के द्वारा ही इसको मैन्युफैक्चर किया गया, डेवलप किया गया और चांदीपुर में इसको, इसका हाल ही में इसका सफल परीक्षण किया गया, आप लोगों को याद रखना है। क्लियर। चलिए vertical launch short range surface to air missile system को डीआरडीओ द्वारा स्वदेशी रूप से इसको डिजाइन किया गया था, यानी कि देश में ही इसको डिजाइन किया गया, कहीं हमने बाहर से कोई टेक्नोलॉजी नहीं ली है, बाहर से ना ही इसको किसी की सहायता ली है। डीआरडीओ जो हमारा डिफेंस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन है, इसके द्वारा इसको डिजाइन किया गया है और इसके द्वारा ही इसको डेवलप किया जा किया गया है। इसका जो परीक्षण किया गया कहां से किया गया है, देखिए उड़ीसा के तट पर गाइज इंटीग्रेटेड जो परीक्षण रेंज है आईटीआर चांदीपुर, वहां से इसका सक्सेसफुली इसको परीक्षण किया गया, टेस्ट फायर इसका किया गया था। मिसाइल के बारे में बात करें तो इसकी रेंज है 50 कम नहीं, ये है 50 किलोमीटर। क्लियर। और सतह, सतह से हवा में मार करने में ये सक्षम है। आप लोगों को ये चीज़ आप लोगों को याद रखनी है। आपसे ये पूछा जा सकता है कि V L S R S A M जो मिसाइल है ये कैसी मिसाइल है, तो ये शायद साथियों ये है सरफेस टू एयर, ध्यान रखना है आप लोगों को। क्लियर। अब देखिए ये इंपॉर्टेंट सवाल है, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है साथियों, छपने वाले सवाल हैं, आप लोगों को याद रखना है। ठीक है, पहला जो सवाल है गाइज वो है Arrow three anti ballistic missile defence system का हाल ही में ये जो है किस राज्य, मतलब पूछा है आपसे कि किस देश का डिफेंस सिस्टम है ये, तो देखो जो एरो थ्री है ये साथियों इजराइल का है। क्लियर, किसका है, इजराइल का। चलिए नेक्स्ट सवाल है virtual space museum SPARC, SPARC तो इस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन जो हमारी अंतरिक्ष संगठन है इसरो, उसके द्वारा इसको लॉन्च किया गया है। और आप लोगों को मुझे ये बताइए कि इसरो के अध्यक्ष यानी कि हेड कौन है, जल्दी से आप सभी लोग आंसर करेंगे, इसरो के हेड कौन है। नेक्स्ट है खय्याम उपग्रह। साथियों खय्याम उपग्रह ये किसका है, जल्दी से इसका आंसर करेंगे आप लोग, खय्याम उपग्रह किसका है ये। नेक्स्ट चलते हैं आगे, laser guided anti tank guided missile का सफल परीक्षण ये किया गया है डीआरडीओ के द्वारा। भारत का पहला स्वदेशी विमान वाहक पोत ये है आईएनएस विक्रांत। क्लियर। पिनाका, पिनाका है गाइस क्या है ये, रॉकेट लॉन्चिंग सिस्टम है, आप लोगों को याद रखना है, रॉकेट लॉन्चिंग सिस्टम ध्यान रखना, पिनाका रॉकेट लॉन्चिंग सिस्टम है, रॉकेट नहीं है। क्लियर। हेलिना की अगर बात करें तो साथियों हेलिना ये है जो नाग मिसाइल है ना, नाग मिसाइल, नाग मिसाइल का ये हेलीकॉप्टर वर्जन है। यानी कि कहने का मतलब ये है जब नाग मिसाइल को एयर से लॉन्च किया जाएगा, हेलीकॉप्टर से लॉन्च किया जाएगा, तो इसको बोलेंगे हेलिना। चलिए खय्याम उपग्रह के बारे में बता देता हूं, ये ईरान की उपग्रह है। किसका सैटेलाइट है इसको, ईरान का है ये, हाल ही में इसको लॉन्च किया गया है। चलिए डीआरडीओ की बात हो रही है बार बार, तो डीआरडीओ के बारे में मैं आपको बता देता हूं। देखिए इसकी जो स्थापना होती है साथियों वो होती है 1958 में इसकी स्थापना होती है और इसके जो अध्यक्ष हैं वो हैं जी सतीश रेड्डी, इसके अध्यक्ष हैं, आप लोगों को याद रखना अभी फिलहाल। कौन है इसके अध्यक्ष? जी सतीश रेड्डी, आप लोगों को याद रखना है, जी सतीश रेड्डी इसके अध्यक्ष हैं। कौन है इसके हेड? डीआरडीओ के, इसकी फुल फॉर्म है defence research and development organisation. ये सारी बातें हमने यहां पर डिस्कस करी इंपॉर्टेंट सवालों के साथ में। अब आगे चलते हैं और अपना जो आज का नेक्स्ट हमारा सवाल है वो देख लेते हैं। साथियों नेक्स्ट सवाल है कि राजीव गांधी ग्रामीण ओलंपिक खेलों का आयोजन हाल ही में कहां पर किया नहीं किया नहीं गया है, किया जाएगा आने वाले टाइम में। तो देखिए ये एक तरह से ग्रामीण ओलंपिक है साथियों, पंचायत स्तर पर होंगे इसमें, और ये पंचायत स्तर पर होंगे। और पता है एक चीज जो इंपॉर्टेंट वो ये है कि इसमें ये सबसे बड़े टूर्नामेंट रहेगा, क्योंकि इसमें जो खिलाड़ी कितने भाग लेंगे साथियों, इसमें जो खिलाड़ी भाग लेंगे 30 लाख खिलाड़ी भाग लेंगे, है ना। बिल्कुल एकदम ध्यान रखिएगा आप लोग, इतने बड़े पैमाने पर यह गेम खेले, छोटे से लेकर के बड़ा कोई भी व्यक्ति इसमें, बुजुर्ग व्यक्ति भी, 100 साल तक के व्यक्ति भी इसमें भाग ले सकते हैं इस टूर्नामेंट में, ठीक है। ग्रामीण ओलंपिक खेलों का, और कहां पर होगा ये? ये होगा साथियों राजस्थान ने अभी इसकी घोषणा की है, आप लोगों को याद रखना। इसके बारे में कुछ और चीजें जानें तो कब से कब तक होंगे? देखिए ये शुरुआत होएगा 29 अगस्त से शुरुआत हो रहे हैं 5 अक्टूबर तक। और हाल ही में इसका शुभंकर जो है इसका मैस्कॉट भी घोषित कर दिया, लॉन्च कर दिया। इसका मैस्कॉट है शेरू। कौन सा है इसका मैस्कॉट? इसका मैस्कॉट है गाइज शेरू, इसका मैस्कॉट है। और यहां पर देखिए इस पिक्चर को देखिए, कहां गई पिक्चर, ये रहा, यहां पर देख रहे हैं आप लोग, ये है शेरू, ये इसका मैस्कॉट है, आप लोगों को याद रखना है। क्लियर। और इसके बारे में कुछ और चीजें बात करें तो देखिए ये राजीव गांधी ग्रामीण ओलंपिक खेल का आयोजन साथियों आजादी के बाद का सबसे बड़ा महाकुंभ होगा, एक तरह से खेलों का महाकुंभ सबसे बड़ा। ग्राम पंचायत स्तर पर खेले जाएंगे ये, कुल 30 लाख खिलाड़ी भाग लेंगे जबरदस्त तरीके से। कितने? 30 लाख खिलाड़ी इसमें भाग लेंगे। और टोटल खेल कितने होंगे इसमें? 6 खेल होंगे इसमें, ये याद रखना आप लोगों को। बजट कितना है इसका अनाउंस किया, अनाउंस किया गया है ये 40 करोड़ इस पर बजट जो है, यानी कि इसका जो बजट अनाउंस किया गया है 40 करोड़ किया गया है। इस पर टोटल खर्चा कितना किया जाएगा? 40 करोड़ रुपए इस पर खर्च किए जाएंगे, आप लोगों को याद रखना है। क्लियर। तो चलिए नेक्स्ट, अब जो है हमारे इंपॉर्टेंट कुछ और जो सवाल हैं वो देख लेते हैं। ओलंपिक के बारे में बात हो रही है तो चलो ओलंपिक के बारे में ही बात कर लेते हैं। टोक्यो ओलंपिक के बारे में बात करते हैं। टोक्यो ओलंपिक कहां पर संपन्न हुए थे? अभी पिछले साल ही संपन्न हुए थे। और कौन से नंबर के थे ये? 32वें नंबर के थे। जापान के टोक्यो में ये खेले गए थे, ठीक है, जापान के टोक्यो में। क्लियर ये सारी बात है। नेक्स्ट, टोक्यो ओलंपिक में पहला पदक मीराबाई चानू, मीराबाई चानू ने कौन सा खेल है इनका? इनका गेम है साथियों वेट लिफ्टिंग। और कहां की रहने वाली है ये? मणिपुर की रहने वाली है। क्लियर। चलिए नेक्स्ट, टोक्यो ओलंपिक में भारत ने कुल पदक जीते हैं 7।
एक गोल्ड, दो सिल्वर और चार ब्रॉन्ज। ओलंपिक में भारत पदक तालिका में कौन से नंबर पर? अड़तालीसवें नंबर पर था। जबकि टोक्यो पैरालंपिक में भारत ने कुल पदक जीते। टोक्यो पैरा, देखो टोक्यो ओलंपिक के साथ में पैरालंपिक भी होते हैं। पैरालंपिक जो है साथियों वो होते हैं दिव्यांग खिलाड़ी, जो पैरा एथलीट्स होते हैं ना, दिव्यांग खिलाड़ी, वो इसमें भाग लेते हैं। तो टोक्यो पैरालंपिक में टोटल पदक जो जीते वो उन्नीस पदक जीते थे और यहाँ पर भारत रहा चौबीसवें नंबर पर। पेरिस ओलंपिक जो होंगे वो दो हज़ार चौबीस में होंगे पेरिस में, और कौन से नंबर के? तैंतीसवें नंबर के। जबकि पेरिस ओलंपिक दो हज़ार चौबीस का जो खेल कब से कब तक चलेंगे, ये छब्बीस जुलाई दो हज़ार चौबीस से ग्यारह अगस्त दो हज़ार चौबीस तक होने वाले हैं। आप लोगों को याद रखना है, सवाल बन सकता है यहां से। अच्छा, टोक्यो ओलंपिक के बारे में तो हमने बात कर ली कि कौन से नंबर पर रहा है पदक तालिका में। आप मुझे ये बताइए कि जो कॉमनवेल्थ गेम्स अभी हाल ही में संपन्न हुए हैं बर्मिंघम में, ठीक है, कॉमनवेल्थ गेम्स राष्ट्रमंडल खेल, इनमें भारत कौन से नंबर पर रहा है पदक तालिका में, यानी कि मेडल टैली में कौन से नंबर पर रहा है। पहला सवाल का आंसर ये करना है। दूसरा सवाल कि भारत ने टोटल कितने पदक जीते हैं, आपको ये दोनों सवालों के आंसर बताने हैं। जल्दी से आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में बताइए कि भारत पदक तालिका में कौन से नंबर पर आया कॉमनवेल्थ में और टोटल मेडल कितने जीते हैं। चलिए हम लोग आगे चलते हैं और आज का अपना नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं। हमारा जो नेक्स्ट सवाल है साथियों वो है, लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला किस देश में स्वामी विवेकानंद और स्वतंत्रता सेनानी पांडुरंग खान खोजे की प्रतिमाओं का अनावरण करेंगे? तो ये यहाँ पर आप पिक्चर में देख सकते हैं, ये हमारे लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला। और ये अभी देखो, जैसा कि हम जानते हैं हाल ही में एक राष्ट्रमंडल संसदीय सम्मेलन हो रहा कनाडा में, तो वहीं से ये मैक्सिको की यात्रा पर भी जाएंगे और ये मैक्सिको में ही स्वामी विवेकानंद और स्वतंत्रता सेनानी जो है पांडुरंग खान खोजे, इनकी प्रतिमाओं का अनावरण करेंगे। इनके बारे में कुछ और डिस्कस करें तो देखिए ये जो उद्देश्य क्या है इनका, इनका उद्देश्य है कि देखिए जो हमारे स्वतंत्रता सेनानी हैं जो भारत से बाहर कम चर्चित रहे हैं, जो चर्चा में, जो कहीं ना कहीं मतलब चर्चा में नहीं रहे हैं, जिनको नहीं जानते हैं लोग, उनको भारतीय मूल के नेताओं को सम्मानित करना इनका उद्देश्य है, ठीक है। और पांडुरंग खान खोजे के बारे में बात करें तो इनका जन्म महाराष्ट्र के वर्धा में होता है अठारह सौ तिरासी में, और वो तिलक और दयानंद सरस्वती से बहुत ज़्यादा प्रभावित थे। गदर पार्टी की स्थापना में इनका महत्वपूर्ण योगदान था। इसके अलावा मैक्सिको में हरित क्रांति के जनक के तौर पर इनको जाना जाता है। इंपॉर्टेंट है, आप लोगों को याद रखिएगा। इनकी पहचान मैक्सिको में कैसे होती है? हरित क्रांति के जनक के नाम पर, हरित क्रांति के जनक के रूप में इनको जाना जाता है। क्लियर सारी बातें? चलिए नेक्स्ट अब हम देख लेते हैं हरित क्रांति के इनका बात करते हैं। ये मैक्सिको का आप लोग देख सकते हैं, मैक्सिको की जो है मैप है ये गाइज, <clears throat> इसको अगर रीड करें तो देखिए यूएस की बाउंड्री यहाँ से लगती है और मैक्सिको सिटी इसकी कैपिटल है, आप लोगों को याद रखना है Mexico City. Gulf of Mexico यहाँ पर है और नॉर्थ पैसिफिक ओशन यहाँ पर है, ग्वाटेमाला इधर और बेलीज ये कंट्री है यहाँ पर। ये सारी बातें हमने इधर डिस्कस करी मैक्सिको के बारे में। अब इंपॉर्टेंट सवालों को देख लेते हैं। देखिए, भारत में हरित क्रांति के जनक एम एस स्वामीनाथन को कहा जाता है। रामकृष्ण मिशन की स्थापना अट्ठारह सौ सत्तानवे में स्वामी विवेकानंद जी के द्वारा की जाती है। गदर पार्टी की स्थापना उन्नीस सौ तेरह में होती है लाला हरदयाल के द्वारा। नेक्स्ट, गदर पार्टी का मुख्यालय कहां पर है? सैन फ्रांसिस्को में। और स्टैचू ऑफ इक्वलिटी, इसको जो स्टैचू ऑफ इक्वलिटी है ये संत रामानुजाचार्य की मूर्ति है साथियों, प्रतिमाएं हैदराबाद में इनको स्थापित करा गया है, याद रखना आप लोगों को। नेक्स्ट है स्टैचू ऑफ नॉलेज, इसकी जो स्थापना ये कहां पर? लातूर में करी गई है, महाराष्ट्र के लातूर में। और ये डॉक्टर बी आर अंबेडकर की प्रतिमा है, आप लोगों को याद रखना। साथियों ये था आज का डिस्कशन। अब आप लोग वीडियो को पॉज करिए और जल्दी से इसका आंसर करेंगे सभी लोग नीचे कमेंट सेक्शन में। इसका जो सवाल है कि हिमाचल प्रदेश में जलापूर्ति में सुधार हेतु किसके साथ 96.3 मिलियन डॉलर के ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं, तो जल्दी से आप सभी लोग आंसर करेंगे इस सवाल का। हम क्विक रिवीजन कर लेते हैं 24 तारीख का, कल का क्विक रिवीजन कर लेते हैं। ये है साथियों क्विक रिवीजन 24/8/2022 का। चलिए पहला जो सवाल है गाइस वो है विश्व जल सप्ताह 2022 का आयोजन कब से कब तक किया जा रहा है? 23 अगस्त से 1 सितंबर तक। राइट आंसर इज ए। हाल ही में मंकी पॉक्स की जांच करने के लिए पहला स्वदेशी निर्मित आरटीपीसीआर किट विकसित की है, यह किया गाइस ट्रांस एशिया बायोमेडिकल्स के द्वारा। हाल ही में किस देश ने विदेश मंत्री एस जयशंकर ने किस देश में विदेश मंत्री एस जयशंकर ने महात्मा गांधी की आवक्ष प्रतिमा का अनावरण किया है? बोलीविया में। नेक्स्ट चर्चा में रहा आर्टेमिस 3 मिशन किस देश का मून मिशन है? तो गाइज ये है अमेरिका का। हाल ही में मिथिला मखाने का जीआई टैग किस राज्य को मिला है? बिहार को। पैंसठवें राष्ट्रमंडल संसदीय सम्मेलन की मेजबानी किस देश द्वारा की जा रही है? कनाडा के द्वारा। Right answer B. भारत की पहली अंतरिक्ष वैधशाला कहां पर स्थापित होगी? ये होगी गाइज उत्तराखंड में। भारत की पहली शिक्षा टाउनशिप किस राज्य में बनाई जाएगी? यूपी में। राइट आंसर सी। हाल ही में उल्ची फ्रीडम शील्ड युद्ध अभ्यास अमेरिका और किसके साथ हुआ है? दक्षिण कोरिया। Right answer C. भारत की पहली हाइड्रोजन ईंधन सेल बस का शुभारंभ कहां पर किया गया है? पुणे में। राइट आंसर बी। गाइज ये थी आज की डिस्कशन। ये हमारे कोर्सेज हैं missionsdm 2.0 और समर्पण बैच से आप लोग जुड़ सकते हैं। फ्लैश सेल चल रही है, डिस्काउंट चल रहा है भारी परसेंट 77% ऑफ। अगर आप इन कोर्स से जुड़ना चाहते हैं तो आप लोगों को कोड यूज करना है E D four double zero, clear. और जो है Seven zero triple one इन नंबर पर आप लोग कॉल करके पूछ सकते हैं। Mission S D M two point zero जो है साथियों वो यूपी पी सी एस की तैयारी के लिए है, जबकि समर्पण बैच आर ओ ए आर ओ की तैयारी के लिए। अगर आप इनकी तैयारी अपनी तैयारी को एक अलग लेवल पर ले जाना चाहते हैं तो ये सभी बैच, दोनों बैच जो है आप लोगों के लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा जो यूपी पी सी एस का दो हज़ार चौबीस जो दो हज़ार तेईस मिशन एस डी एम वो हमारा चल रहा है। और एक और चीज़, ये जो बैच है साथियों बाईलिंगुअल बैच है, हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम दोनों ही मीडियम्स में है। ये कब से शुरू होंगे? ये, ये शुरू होंगे साथियों पाँच सितंबर से शुरू हो रहे हैं। और जो डिस्काउंट है वो कब से कब तक है? तो गाइस ये डिस्काउंट जो है ये इकतीस अगस्त तक ही मिल पाएगा। तो जल्दी से अगर आप प्लान बना रहे हैं इससे जुड़ने का तो जल्दी से जुड़ जाइए, लेकिन ध्यान रखिएगा कोड आपको यूज करना है E D four double zero. Clear साथियों, तो ये थी आज की डिस्कशन। उम्मीद करता हूं आपको डिस्कशन अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगा होगा सेशन, नॉलेजफुल लगा होगा। तो नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर एक प्यारा सा कमेंट जरूर करेंगे कि आपको कैसा लगा, और सेशन को लाइक करेंगे, सभी के साथ में सेशन को शेयर कर दीजिए। इसी के साथ में वीडियो का एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में नेक्स्ट वीडियो में, और तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat। Thank you, thank you so much.